हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पी ब्लॉक चैप्टर को, जो AIIMS bsc nursing और पैरामेडिकल्स के आपके ओरिएंटेड क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। बहुत सारे बच्चों का डाउट है कि क्या हम इसके लिए नीट के पी वाई क्यू सोल्व कर सकते हैं, तो डेफिनेटली आप लोग कर सकते हो, बट क्वेश्चंस का लेवल डेफिनेटली चेक करके करना है, क्योंकि उसमें आपके हार्ड क्वेश्चंस भी आते हैं और लो लेवल भी रहता है। तो हमें बहुत ज़्यादा हार्ड की प्रैक्टिस नहीं करनी है, क्योंकि उससे देखो ना तो वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है, ठीक है। अगर मान लो तीस क्वेश्चन केमिस्ट्री के आ रहे हैं, अगर पाँच क्वेश्चन में से आ भी गए तो बाकी पच्चीस का जो है आप फिर वो सोल्व अच्छे से नहीं कर पाओगे, राइट। और आपको टारगेट क्या करना है कि आपको ये वाले पच्चीस करने हैं, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। तो अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ मैं बता दूँ आपको, यहाँ पे एनसीईआरटी पढ़ने नहीं बैठना है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, क्योंकि एनसीईआरटी काफ़ी बड़ी हो जाएगी। अपना माइंड मैप लो, माइंड मैप से चीज़ें करो, ठीक है। बैच वाले बच्चों को मैंने माइंड मैप दे रखे हैं, अपने माइंड मैप से चीज़ें पढ़ो एंड नोट्स बनाओ, क्वेश्चंस पढ़ो, उनसे नोट्स बनाओ। बाकी जहाँ पे थोड़ा सा लगे कि हाँ ये क्वेश्चन मुझे ऐसा लग रहा है कि ना माइंड मैप में नहीं है, तो अपना उसको हाईलाइट करके एंड डालो, ठीक है। ऐसे आप कर सकते हो। उसके बाद इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में टोटल आपके आठ चैप्टर हैं, उनमें से सिर्फ पाँच चैप्टर आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि टाइम कम है। चैप्टर कौन से हैं? पीरियोडिक टेबल है, केमिकल बॉन्डिंग है, पी ब्लॉक है, डी एंड एफ ब्लॉक है और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। ये पांच चैप्टर करने हैं, ठीक है। अब जैसे ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन है, ये आपका मैच का क्वेश्चन है, ये आपको एनसीईआरटी में डायरेक्ट ना इसके बारे में, जैसे ये कंपाउंड है पर्टिकुलर, इसके बारे में बताया होगा कि ये क्या है आपका नॉन स्टोशियोमेट्रिक कंपाउंड है, ठीक है। That means ये क्या हो जाएगा, मेटेलिक हो जाएगा। अब यहाँ पे ये चीज़ आपको थोड़ी सी रट्टाफिकेशन से, क्रैमिंग से चीज़ें याद होंगी। तो माइंड मैप मैं तभी बोल रही हूँ, एक बार पढ़ लेना, क्योंकि वहाँ से इंपॉर्टेंट आपको लाइंस मिल जाएंगी ऐसे वाले, क्योंकि अब ये क्वेश्चन है, अब ये ऐसा नहीं कि यहीं सेम क्वेश्चन उठ के आएगा, क्या पता एग्जाम में सिर्फ डायरेक्ट ये एक चीज़, एक कंपाउंड आ जाए कि पर्टिकुलर ये कंपाउंड नॉन मेटेलिक है या नहीं है, वो बताइए, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें हैं, तो आपको ध्यान में रखना है, और बाकी सब तीनों कंपाउंड के बारे में भी आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे जैसे सेम यहाँ पे फिर से आपका कैसा क्वेश्चन आ गया है, मैच का क्वेश्चन आया है। मैच इसमें अब क्या बताना है आपको, कोक और डायमंड के बारे में पता होना चाहिए बेसिकली, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। तो अब डेफिनेटली ये चीज़ें आपको थोड़ा सा माइंड मैप जब आप क्लियर करोगे तब वो चीज़ें हो जाएंगी, क्योंकि अब यहाँ पे कोई समझाने वाली चीज़ है नहीं, ठीक है। आ, वैसे तो एक्सप्लेनेशन भी गिवन है, बट मैं आपको बोलूँगी पहले एक बार माइंड मैप पढ़ना, देन आप इन क्वेश्चंस को सोल्व करना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, the element expected to form largest ion to achieve the nearest noble gas configuration is. यहाँ पे हमें बताना है ऐसा एलिमेंट कौन सा है जो अपना आ, मतलब कि नोबल गैस की कॉन्फ़िगरेशन के पास आ जाएगा कंपाउंड बनने के बाद में। तो ये यहाँ ऐसा कंपाउंड नहीं, आयन बनने के बाद में, तो यहाँ पे ऐसा कौन है? ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, काफ़ी बार ऐसा क्वेश्चन आ चुका है। फ्लोरीन के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर वो आयन बन रहा है, ठीक है, क्या बन रहा है वो, आयन बन रहा है, मान लो अगर हम एक बार हम उसको नेगेटिव की तरफ लेके जाते हैं तो हमारा एफ माइनस वन एक इलेक्ट्रॉन जब वो गेन करेगा तब जाके क्या होंगे, उसकी नोबल गैस की कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी, ठीक है। नाइट्रोजन में जब वो तीन इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तब नोबल गैस आएगी, और सोडियम में जब वो एक लूज़ करेगा तब नोबल गैस की आपकी कॉन्फ़िगरेशन आएगी, और ऑक्सीजन में जब वो दो गेन करेगा तब आएगी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, अभी इनको हम अरेंज करेंगे तो इनका हमें जेड इफेक्टिव देखना है। अब जेड इफेक्टिव सबसे पहले आपको ये ध्यान में होना चाहिए कि पॉजिटिव आयंस के लिए जेड इफेक्टिव सबसे ज़्यादा होता है कंपैरेटिव टू नेगेटिव आयंस, ठीक है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे किसका आ जाएगा, सोडियम का। अब मैंने बोला है पॉजिटिव का ज़्यादा होता है कंपैरेटिव टू नेगेटिव, तो यहाँ पे आपको अब ये चीज़ होनी चाहिए कि अगर माइनस वन साइन है, माइनस टू है, माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री और माइनस वन के अगर कंपैरिजन करें तो ये क्या हो जाएगा आपका positive comparative to minus three, क्योंकि ये कम नेगेटिव है। तो यहाँ पे फिर आपका क्या आ जाएगा, fluorine, then oxygen and then आपका नाइट्रोजन, ठीक है। यह आपका क्या है, जेड इफेक्टिव आ गया। अगर हम बात करें किसकी, रेडियस के ऑर्डर के बारे में, किसके बारे में, रेडियस की, रेडियस किसकी ज़्यादा होगी। अब जिसमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे, जैसे अब इसने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन लिए हैं, ठीक है, किसने, नाइट्रोजन ने, तो उसकी शेल तो उतने ही है बट इलेक्ट्रॉन इसने कितने ले लिए, तीन एक्स्ट्रा ले लिए, तो इसकी रेडियस क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो हमारा नाइट्रोजन जितना ज़्यादा चार्ज हो जाएगा उतनी आपकी रेडियस आ जाएगी, नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होना चाहिए। ओ फिर माइनस टू हो जाएगा, यहाँ पे फ्लोरीन नेगेटिव हो जाएगा और यहाँ पे सोडियम आ जाएगा। सबसे लास्ट में आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव आयन हो जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से जो नोबल गैस होगी, जो नोबल गैस की आपकी कॉन्फ़िगरेशन अचीव करेगा, ऐसा आपका एलिमेंट कौन सा होएगा, नाइट्रोजन होएगा, क्योंकि वो क्या कर रहा है, थ्री इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है to form N minus three which have the electronic configuration similar to noble gas. I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आगे अगेन मैच का एक क्वेश्चन आया है, तो ये चीज़ आपको डेफिनेटली पता होनी चाहिए कि आप पर्टिकुलर जो ये चीज़ें हैं, अगर मान लो इसमें थोड़ा सा भी फ्लक्चुएट होकर आपका आ रहा है कि माइंड मैप में वो चीज़ नहीं बताई गई थी, तो यहाँ पे आप उसको याद कर सकते हो, ठीक है। Sulphurous acid, sulphuric acid, pyrosulphuric acid, ठीक है, पर ऑक्सीडो डाइसल्फ्यूरिक एसिड, ये सारे आपको याद होने चाहिए इनके structure. These are very important. मेरे को एक स्टूडेंट ने पूछा था कि कौन कौन से स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, तो आपका फॉस्फोरस के तो ये सारे इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है, सल्फर वाले। तो आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। ये स्ट्रक्चर्स इंपॉर्टेंट हैं, याद कर, याद से इसको मतलब कर लेना, क्योंकि कई बार ना ये डायरेक्ट ऐसे भी पूछ सकते हैं एग्जाम में। ऐसा भी क्वेश्चन, इतना ईजी भी क्वेश्चन आता है कि आपको ना ये नाम दे देंगे पायरोसल्फ्यूरिक एसिड में आपका सल्फर और ऑक्सीजन के बीच में कितनी बार डबल बॉन्ड बनता है, तो अगर आपको स्ट्रक्चर पता होगा आप बता सकते हो दो बार बनता है। सो इतने ईजी भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। आगे अगेन एक मैच का क्वेश्चन है, ठीक है। सो, इसमें हमें मैच बताना है। अगर आप लोगों ने थोड़ा सा भी, थोड़ा सा भी माइंड मैप को अच्छे से करा होगा, आप कर लोगे इन क्वेश्चन को, क्योंकि मैच वाले क्वेश्चंस में कॉन्सेप्ट नहीं होता, उसमें आपकी क्रैमिंग चीज़ें होती हैं, ठीक है। अब इसमें आपको क्या है, इसमें फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि बोरेक्स बीट का फॉर्मूला क्या है, किरनाइट का फॉर्मूला क्या है, आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, ठीक है। उसके बाद कंपाउंड पर्टिकुलर ऑर्थोबोरिक एसिड के लिए क्या आपका रहेगा, तो वो आपको पता होना चाहिए।
आगे बात करते हैं, which of the following reaction is a part of large scale industrial preparation of nitric acid. ये डायरेक्ट आपका एनसीईआरटी से उठ के क्वेश्चन है, ठीक है। कौन सा यहाँ पे लार्ज स्केल पे यूज़ होता है नाइट्रिक एसिड की preparation के लिए, ठीक है, इंडस्ट्रियल जो स्केल पे आपका यूज़ होता है, तो वो कौन सी रिएक्शन है। सो ये आपका एनसीईआरटी में डायरेक्ट हो गया। अगर आप डायरेक्ट इसको याद करना चाहो, देखो ये इनऑर्गेनिक का काम ऐसा है, जितनी बार तुम क्वेश्चन को पढ़ोगे, रीड करोगे, बायो की तरह वो चीज़ें कंफर्म होती जाएंगी, ठीक है। तो इनमें से कौन सा होगा वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये आपका डायरेक्ट कोई नहीं करवा सकता, बट थोड़ा सा ये आइडिया लगा लो कि अगर हमें नाइट्रिक एसिड प्रिपेयर करना है, ऑब्वियस सी बात है हम किसका अमोनिया को लेते हैं, हमेशा अमोनिया आती है, अमोनिया सिर्फ यहाँ पे एक ही क्वेश्चन में है, बाकी इनको हम नहीं लेते लार्ज स्केल पे, ठीक है। सारे कंपाउंड्स अलग हैं, ठीक है, यहाँ पे कॉपर सोडियम है, ठीक है, तो ये सारे नहीं लेंगे। अमोनिया मोस्ट कॉमन है, इसी वजह से इसको हम क्या करते हैं, लार्ज स्केल पे लेते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, अगर आपको अगेन रिएक्शन का थोड़ा सा आइडिया होगा आप ये क्वेश्चन सोल्व कर लोगे। In the above reaction the product X is, यहाँ पे एक्स का प्रोडक्ट क्या होगा, जब हम N A two B four O seven को हीट करेंगे तो हमारा क्या बनेगा, N A B O two आपका बाहर रह जाएगा, ठीक है। और हमारा अगर हम देखें तो इस स्ट्रक्चर से, इस स्ट्रक्चर से बी टू ओ थ्री रह जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा, थोड़ा सा अगर आप ट्राई करोगे, आप पहले क्या करो, ऐसी क्वेश्चंस में बैलेंस कर लो। यहाँ पे टू सोडियम है, यहाँ पे भी टू सोडियम आएंगे, क्योंकि जो अगला कंपाउंड है वो आपका ब्रेक होके बनेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन अगेन मैच वाला क्वेश्चन आ गया है। सो पी ब्लॉक में इसी वजह से नंबर गेन करने वाली चीज़ें होती हैं और समझाने वाला पोर्शन ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ रिएक्शंस हैं, रिएक्शन जितनी भी हैं इस पीडीएफ में इंपॉर्टेंट मेंशन है। बाकी जो आप माइंड मैप करोगे उस माइंड मैप में भी ना ऐसे करके, जैसे अगर ये रिएक्शन पर्टिकुलर है तो उसको अपना नोट करो, उन रिएक्शंस को ना बार बार लिख के प्रैक्टिस करो, क्योंकि जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नेम रिएक्शन इंपॉर्टेंस रखती हैं कि आपको डायरेक्ट आनी ही आनी चाहिए, वैसे यहाँ पे ये करती हैं। तो प्लीज़ माइंड मैप जो भी बच्चे हैं जिन्होंने बैच ले रखा है, go for the mind map, वहाँ से जितनी बार हो सके इन रिएक्शंस को लिखो। ये बात की हंड्रेड परसेंट चीज़ है कि भाई तुम्हारा क्वेश्चन यहाँ से नहीं रहेगा, बट अगेन ये आपकी क्लियर तभी हो पाएंगी चीज़ें जब आप जो इस पीडीएफ को बार बार सोल्व करोगे। अब मान लो आप अभी ये बोलेगा कोई बच्चा कि दीदी ये क्वेश्चन तो मुझसे सोल्व ही नहीं हो रहा, मैंने तो पहली बार देखा है इस क्वेश्चन को। ऑब्वियसली अगर आप एक बार भी आपने एनसीईआरटी कभी नहीं पढ़ी होगी, लाइक इलेवंथ एंड ट्वेल्थ में आप पढ़ के आते हो, पढ़ के आते हो तो थोड़ा सा माइंड में चीज़ें होती हैं, बट अभी एनसीईआरटी पढ़ने का टाइम नहीं है कि मैं आपको बोल दूँ जाओ एनसीईआरटी पढ़ लो and it's it will be the best, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन आते हैं लाइक बायो में जैसे होता है, बट उस चीज़ का टाइम नहीं है। You have to be smart. Mind map please एक बार माइंड मैप उठाओ, माइंड मैप से चीज़ें नोट्स बनाओ, नोट्स बना के इस पीडीएफ को सोल्व करो, फिर इस पीडीएफ में से चीज़ें ऐड ऑन करो, देन अगेन इस पीडीएफ को सोल्व करो। मैं हंड्रेड परसेंट बोल रही हूँ, चीज़ें कहीं नहीं रहेंगी। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत जो मार्क्स स्कोरिंग है ना बायो की तरह है, तुमने अगर एक बार रट लिया ना इनको, ये नहीं भूली जाएंगी, ठीक है।
यहाँ पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं तो इस पीडीएफ को अच्छे से सॉल्व कर लेना, ठीक है। मेन फोकस रखना पी ब्लॉक, अगर मैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात कर रही हूँ, अपना रिएक्शन बहुत अच्छे से कर लेना तुम लोग, ठीक है। जैसे मैं अभी ऊपर पढ़ा के आई हूँ एक रिएक्शन वाला क्वेश्चन, जैसे मोस्ट इंडस्ट्रियल में आपकी लार्ज स्केल पे कौन सी नाइट्रिक एसिड को प्रोड्यूस करने के लिए रिएक्शन यूज़ होती है, ऐसे क्वेश्चन सब बहुत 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 बार पूछे जाते हैं, तो वो क्वेश्चन तुम्हारे टिप्स में होने चाहिए। एक ऑर्डर वाले क्वेश्चन भी बहुत आते हैं, जैसे वो क्वेश्चन एक बार मैंने करवाया भी था, तो वो आराम से कर लेना। बाकी इस पीडीएफ में तुम्हें डाउट लगे वो क्वेश्चन मुझे बता देना कि पर्टिकुलर मैम ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व हुआ है, उस क्वेश्चन को मैं आपको समझा दूंगी, ठीक है। ओवरव्यू मैंने दे दिया कि इनऑर्गेनिक को कैसे करना है, तुम क्या करो, माइंड मैप करो, ठीक है। यहाँ पे समझाने का ऐसा सच कुछ नहीं है, माइंड मैप करो, माइंड मैप आपने पढ़ लिया, माइंड मैप से नोट्स बनाओ अपने, क्योंकि माइंड मैप में चीज़ें ना थोड़ी इधर उधर होती है, लाइक आपका चैप्टर यहाँ ऐसे एरो करके यूँ आपका बहुत अच्छी काफ़ी चीज़ें आपको मैसी लगती हैं, अपने सिंपल से नोट्स बनाओ उनसे, देन इस पीडीएफ को सॉल्व करो। डाउट आएगा मुझे बताओ, ठीक है। कल का तुम्हारे पास में टाइम रहेगा, जैसे हम करते थे चार पाँच बजे तक अपने मुझे डाउट बता देना कि दीदी मुझे इस पीडीएफ में पर्टिकुलर पी ब्लॉक में यहाँ पे यहाँ पे डाउट है, ठीक है। उस डाउट के रिगार्डिंग आपका रिकॉर्डेड लेक्चर आपको मिल जाएगा, देन आप फिर से एक बार सोल्व करोगे इसी पीडीएफ को एंड देन आप नोट्स बनाओगे, ठीक है। ये नहीं करना है कि एक बार मैंने पढ़ लिया एंड दैट्स इट, वो चीज़ें नहीं करनी है, ठीक है। AIIMS bsc nursing में ज़्यादा लेवल नहीं रहता है, एक बार मेरा मान के चीज़ें कर लो, क्योंकि आप में से मोस्टली बच्चों ने एक बार पेपर दिया है, नहीं हुआ, ठीक है। बस एक बार ये चीज़ मेरी करके देख लो कि हाँ दी ने जो बोला है हम वही चीज़ें फॉलो करेंगे एंड वैसे चीज़ें प्रैक्टिस करेंगे, तो एक बार ये करो एंड जो क्वेश्चन डाउट का रहेगा वो मुझे एक बार बता देना, ठीक है, सो दैट मैं आपको कल उसका लेक्चर प्रोवाइड कर दूँ। Thank you for watching this video. Again कोई डाउट या क्वेरी है तो you can ask in the comment section as well, और मैं एक बार यूट्यूब पे इस वीडियो को पोस्ट करूँगी सो दैट सब बच्चों को थोड़ा सा आइडिया लग जाए, ठीक है। बाकी आप लोगों का तो डायरेक्ट आप पूछ ही सकते हो।